दोस्तो देंटराक के बारे में कौन नहीं जानता लेकिन जो बातें देंटराक के बारे में बताने वाला हूँ शायद वो आपने इस से पहले कभी न सुनी हूँ दोस्तो इसके अंदर पाए जाने वाले तत्व की ना करें तो इसमें पूदेन सैट, कपूर, बजर दंती, लोंग, छोटी पिपली, खल्दी, अकर करहा, पिलू, तोमर, बाकूल, मुलटी, वुबूल भी शामिल किया जाता है दोस्तो इसके अंदर जो पूदेन सैट पाया जाता है, इसका ये फाइदा है कि आपको जिसम पर कहीं भी जखम लाग जाता है तो आप देंटो डाक को इस्तमाल करके जखम को ठीक कर सकते हैं इसके अलावा देंटो डाक में कपूर भी शामिल किया जाता है जो कि अपनी खुश्बू और नेचरल मेडिसिनल फाइदू के लिए भी जाना जाता है ये बहुत सारी बीमारियों और ब्यूडी प्राबलम को ठीक करता है तो दोस्तो अगर आपके पाउं की एडियां फटी ह तो आप देंटो डाक को इस्तमाल कर सकते हैं या कटे जले पर भी आप देंटो डाक का इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तो क्यूंकि इसके अंदर देंटो डाक के अंदर कपूर बिलकुल प्यूर फाम में पाये जाता है इसलिए आप थोड़ी मिकदार में इसको लें दोस्तो तो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को भी ये खतम कर देता है। इसके अलावा इसके अंदर बजर धंती भी शामिल किया गया है जिससे आपके दान्तु से जुड़ी कोई भी बिमारी का अलाज किया जा सकता है। जैसे मसुड़ू से खून, अना, जन जनाहर, दान्तु का कीड़ा लग जाना, दान्तु की कोई भी बिमारी हो इस पर ये फाइदे मन्द है। दोस्तो इसके अलावा इसमें शामिल किया गया है अकरकरा। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स तो हैं ही लेकिन ये डेन्टु रख के अंदर शामिल किया गया है इसलिए हम इसी के हवाले से आपको बताएंगे। दोस्तो अकरकरा के बारे में कहा जाता है अगर आप सिर्फ इसको मूँ के अंदर रख लेते हैं तो आपको ब्रश करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। और साथ ही साथ दान्तु के कीडे को भी ये मारता है। दोस्तो इसके अलावा अकरकरा को में पावर या मर्दने कमजोरी पर भी इस्तमाल किया जाता है लेकिन वो हम आपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर जरूर बताएंगे। इसलिए चैनल को सबस्क्राइब कर लें और नोडिफिकेशन के लिए बेला आइकन को भी प्रेस कर लें। दोस्तो इसके अलावा शायद आपने ये भी सुन रखा हो के देंटो डाग को गले की बिमारियों पर गले की प्रावलम पर भी इस्तमाल किया जाता है। और वो इसको जड़ से खतम कर देता है। अब आधिक जड़ी वुटियां शामिल हैं जिनके बारे में बात करूं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए एस्लीपियस वेलनेस की तरफ से गुड़ लख।